Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Science uh, में पार्ट वन में जो जो Syllabus Reduced हुआ है वो देखते हैं। तो चलिए uh, शुरू करते हैं। uh, सबसे पहले पेज नंबर वन पे आपको देखना है। पेज नंबर वन पे सिर्फ इतना ही कैंसिल किया है, यूज़ ऑफ आईसीटी जो आप देख रहे हो, एक मिनट, यूज़ ऑफ आईसीटी जो है ये कैंसिल किया है, तो ये आपको कैंसिल करना है यूज़ ऑफ आईसीटी। फिर पेज नंबर वन के बाद आइए पेज नंबर टू पे, ये है पेज नंबर टू। तो पेज नंबर टू पे पूरा ये इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट न्यूटन का पूरा कैंसिल कर दिया है और ये भी कैंसिल कर दिया, circular motion and centripetal force. तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस रहेंगे वो भी नहीं आएंगे, ये आपको याद रखना है। तो ये है पेज नंबर टू पे। फिर पेज नंबर फोर पे आना है आपको डायरेक्टली। पेज नंबर फोर पे केपलर का जो इंट्रोडक्शन है वो कैंसिल कर दिया है, इंट्रोडक्शन कैंसिल किया, ये सब नहीं कैंसिल किया, ये सब याद रखना है आपको। यहाँ तक ये सब यूज़ your brain में जो है ये सब भी आपको याद रखना है। फिर चलिए पेज नंबर फोर हो रहा है। फिर पेज नंबर फाइव पे आते हैं। यहाँ पे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और मैग्नीट्यूड ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स ये कैंसिल किया है, तो मतलब ये डेरिवेशन जो है वो भी कैंसिल हो गया है। यूज़ ब्रेन पावर ये भी कैंसिल हो गया है पेज नंबर फाइव पे। फिर इसके बाद पेज नंबर सिक्स पे, पेज नंबर सिक्स पे यूज़ your brain power और do you know ये कैंसिल किया है, मतलब ये जो हाई टाइड लो टाइड का क्वेश्चन है ये भी नहीं है, ये भी नहीं आपसे पूछेगा कुछ। फिर इसके बाद पेज नंबर सेवन पे आइए। सेवन पे सिर्फ इतना जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने को बोला था आपको वो कलेक्शन नहीं करना है, मतलब ये आपको पार्ट पे आपको वर्कआउट नहीं करना, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए आपको। पेज नंबर सेवन पे इतना कैंसिल किया सिर्फ। फिर पेज नंबर सेवन के बाद डायरेक्टली पेज नंबर नाइन पे आइए। यहाँ पे मास एंड वेट के बारे में यहाँ तक कैंसिल किया, मतलब डेफिनेशन दोनों का कैंसिल हो गया, ये आपको याद रखना है। फिर ये पार्ट आपको कैंसिल कर दिया है पेज नंबर नाइन पे। फिर पेज नंबर नाइन के बाद आपका कैंसिल कर लीजिए। फिर पेज नंबर नाइन के बाद आपको आना है पेज नंबर टेन पे। तो पेज नंबर टेन पे आपको do you know जो ग्रेविटेशनल वेव्स है वो पूरा कैंसिल हो गया है, तो ये आपको कैंसिल करना है पेज नंबर टेन पे। फिर पेज नंबर टेन के बाद आइए पेज नंबर इलेवन पे, वो भी उसमें भी do you know cancel कर दिया है, वैल्यू ऑफ जी के बारे में जो था क्वेश्चन वो कैंसिल कर दिया है। फिर मतलब ये कैंसिल किया, आपको ये रीड करना है, एक बार रीड करना, पढ़ना नहीं है, मत करिए रीड, कैंसिल हो गया। पेज नंबर इलेवन पे, इलेवन के बाद आइए पेज नंबर डायरेक्टली फोर्टीन पे। फोर्टीन पे do you know ये कैंसिल किया है, तो आप कैंसिल करिए। फोर्टीन के बाद पेज नंबर सिक्सटीन पे आइए, सेकेंड लेसन पे।
तो देखिए कैन यू टेल में सॉरी कैन यू रिकॉल में तो लिखा जो था मराठी में वो लिखा था uh, वरुण uh, पाँचवीं ओर तो one two three four fifth तो इसके हिसाब से देखेंगे तो एक कैंसिल हो रहा है। और मेरे हिसाब से पता नहीं शायद से ये पूरा कैंसिल होगा या तो आप एक तो कैंसिल है उसके बाद ये आप जस्ट रीड कर लीजिए। क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स ये पूरा कैंसिल कर दिया है और ये जो टेबल है डोबेराइनर के ट्रायड में उसमें सेकंड एग्जांपल और थर्ड एग्जांपल को कैंसिल किया मतलब लिथियम सोडियम पोटेशियम का जो ट्रायड का एग्जांपल है वो आ सकता है लेकिन कैल्शियम स्ट्रॉन्शियम बेरियम ये सब नहीं आएगा। तो ये कैंसिल कर दिया है पेज नंबर सिक्सटीन पे। फिर सिक्सटीन के बाद सेवनटीन पेज पे आइए। यहाँ पे ये डू you know section पूरा कैंसिल किया है जो फॉरेन लैंग्वेज में जो धुन था जैसे इंडियन में सारे गामा है तो लॉ ऑफ ऑक्टेव में न्यूलैंड में ये भी कैंसिल कर दिया है। तो आपको न्यूलैंड के बारे में सिर्फ इतना समझना है इतना पढ़ना है। फिर ये है page number sorry page number seventeen पे। उसके बाद पेज नंबर एटीन पे इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट मतलब मेंडेलीव के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन ये उनका उनका जो इंट्रोडक्शन है वो कैंसिल किया है। मतलब आप ऐसा समझिए कि इंट्रोडक्शन में से भी क्वेश्चंस आते थे बोर्ड एग्जाम में लेकिन इस बार कैंसिल किया है। फिर पेज नंबर नाइनटीन पे यूज़ योर ब्रेन जो है आइसोटोप्स के बारे में जो दिया है वो कैंसिल किया है। ये क्लोरीन का ये आपको याद रखना है। फिर पेज नंबर नाइनटीन के बाद ट्वेंटी वन पे आइए। यहाँ पे यूज़ योर ब्रेन ये कैंसिल किया है ये सब याद रखिए। फिर ट्वेंटी वन के बाद ट्वेंटी टू पे ग्रुप्स एंड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का से पहले मतलब ये जो can you can you tell है वो कैंसिल कर दिया है वन से लेकर फोर तक और डू you know cancel किया है। ये आपको समझना है कैंसिल करते चलना है। फिर 22 पेज के बाद 23 पेज पे कैन यू टेल ये कैंसिल किया है। फिर 23 पेज पे के बाद 24 पे कैन यू रिकॉल कैंसिल किया है वन से लेकर थ्री तक। 27 पेज नंबर पे डायरेक्ट आइए, ये पूरा नीचे का सेक्शन कैंसिल हुआ है। तो ये याद रखिए, इसको कैंसिल कर लीजिए। फिर ट्वेंटी सेवन के बाद ट्वेंटी एट पे डू you know ये पूरा कैंसिल कर दिया है। उसके बाद ये सेकेंड चैप्टर ख़त्म हो रहा है यहाँ पे। उसके बाद चलते हैं थर्ड चैप्टर पे। यहाँ पे देखिए पूरा कैंसिल हुआ है। याद रखिए पूरे टेबल के साथ में ये सब कुछ कैंसिल हो गया। तो ये आप कैंसिल कर लीजिए पेज नंबर थर्टी पे। फिर थर्टी के बाद थर्टी वन पेज नंबर पे फाइंड आउट सिर्फ कैंसिल किया है इतना। उसके बाद थर्टी वन पे सॉरी थर्टी वन के बाद थर्टी थ्री पे आपको ट्राई दिस ये पूरा कैंसिल बोला है। देखिए सिर्फ ट्राई दिस कैंसिल बोला है तो ट्राई दिस में अगर आप देखेंगे तो सिर्फ इतना आता है। तो इतना कोई इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से कोई वैल्यू नहीं रखता है। ये प्रोसीजर भी आपको आ, मतलब कैंसिल किया है। तो ये आप याद रखिए। अब ट्राई दिस में ये पूरा भी आ सकता था लेकिन आप ये थोड़ा सा रीड कर लीजिए हो सकता आ सकता है। तो इतना तो आपको नहीं समझना है किस तरह करना है एक्सपेरिमेंट वो नहीं समझना है वो नहीं देखना है। फिर डू you know और फाइंड आउट ये पूरा कैंसिल कर दिया है पेज नंबर थर्टी थ्री पे। फिर उसके बाद पेज नंबर थर्टी फाइव पे ये पूरा कैंसिल है यूज़ योर ब्रेन पावर और फिर थर्टी फाइव के बाद थर्टी सिक्स पे यूज़ योर ब्रेन पावर और ट्राई दिस तो ट्राई दिस में इतना कैंसिल समझिए, ये आप याद रख लीजिए, एक बार रीड कर लीजिए।
तो ये है थर्टी सिक्स पेज नंबर। उसके बाद थर्टी सेवन पे कैन यू रिकॉल कैंसिल किया है। फिर थर्टी नाइन पे ये देखिए पूरा कैंसिल कर दिया। यहाँ पे बोला गया साफ साफ कि पूरा कैंसिल, प्रोसीजर हंड्रेड परसेंट कैंसिल किया है, तो ये पूरा कैंसिल है। यूज़ योर ब्रेन कैंसिल है, कैन यू टेल में कैंसिल है वन से लेकर सिक्स तक। उसके, उसके बाद फोर्टी नाइन पे आइए, फोर्टी नाइन पे ये डू you know पूरा कैंसिल किया है। फिर फोर्टी नाइन के बाद फोर्टी टू पेज पे ये पूरा कैंसिल है और ये भी पूरा कैंसिल है, ये याद रखिए। फिर फोर्टी थ्री पे कैन यू टेल पे ये कैंसिल है और डू you know पे ये कैंसिल है। फोर्टी थ्री के बाद फोर्टी फोर पे फाइंड आउट सिर्फ कैंसिल हुआ है। फिर फोर्टी फोर के बाद फोर्टी सिक्स पे प्रोजेक्ट के लिए जो दिया जाता था वो नहीं करना है आपको। फिर फोर्टी सेवन पे ये पूरा कैंसिल है, देखिए पूरा सपोज करिए, समझिए पूरा ही कैंसिल है, ये तीन बॉक्स बना है लेकिन आप समझिए पूरा कैंसिल है। ये पेज नंबर फोर्टी सेवन पे था। फिर फोर्टी एट पे अगर आप देखते हो तो थिंक अबाउट इट ये कैंसिल किया है। फिर फोर्टी नाइन पे ऑलवेज रिमेंबर और फाइंड आउट ये दोनों कैंसिल हो गए, तो ये आप कैंसिल कर लीजिए। फिर फिफ्टी पेज नंबर पे डू you know cancel कर दिया है। और यहाँ पे एक चीज़ आपको समझना है जो PDF में दिया था, जो उनके तरफ से आया था, फिफ्टी वन पेज नंबर पे उन्होंने बोला था कि एग्जाम्पल वन एंड टू कैंसिल किया है, लेकिन पेज नंबर फिफ्टी पे ही एग्जाम्पल वन और टू है। और अगर पेज नंबर फिफ्टी वन देखते हैं आप तो फिफ्टी वन पे, पे एग्जाम्पल थ्री और फोर है, जबकि उन्होंने कैंसिल करने को बोला है वन एंड टू। तो अब ये नहीं समझ में आ रहा है कि वन और टू कैंसिल हुआ है जो पेज नंबर फिफ्टी पे है, लेकिन उन्होंने बोला कि पेज नंबर फिफ्टी वन का वन एंड टू कैंसिल करिए, तो वहाँ पे तो पेज नंबर वन पे सॉरी फिफ्टी वन पे तो थ्री और फोर है। तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए आपको थोड़ी देर रुकना है, जैसे जैसे एक दो महीना बीतेगा क्लियर हो जाएगा कि ये दोनों कैंसिल था या वो दोनों कैंसिल था, क्योंकि अभी तो शुरू हुआ है, अभी जो जो मिस्टेक उन्होंने किया है अपनी तरफ से वो सब कुछ महीनों के बाद समझ में आ ही जाएगा। तो फिलहाल के लिए जो डायरेक्टली कैंसिल है वो आप समझ लीजिए। तो फिफ्टी वन के बाद चलिए फिफ्टी टू पे इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट कैंसिल किया है, ऑलवेज रिमेंबर कैंसिल किया है फिफ्टी टू पेज पे। फिफ्टी सेवन पे डायरेक्ट आइए, यहाँ पे गैल्वेनोमीटर पूरा कैंसिल किया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि गैल्वेनोमीटर का अगर ये पैराग्राफ में कैंसिल किया है तो एक्सरसाइज में जो गैल्वेनोमीटर को लेकर क्वेश्चन है वो नहीं आएगा स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ पे कैंसिल करने का मतलब फिर वापस से क्वेश्चन क्यों पूछेंगे, तो गैल्वेनोमीटर को लेकर आपको क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। फिफ्टी सेवन पेज नंबर पे था, ये कैंसिल हो गया। फिर फिफ्टी एट पेज नंबर पे इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट कैंसिल किया है। फिर फिफ्टी नाइन पे ये पूरा एसी और डीसी करंट कैंसिल कर दिया, ये आपके लिए अच्छा है, ये पूरा कैंसिल हो गया फिफ्टी नाइन पे। फिर पेज नंबर सिक्सटी पे what will be required to make a DC generator, ये इतना पोर्शन कैंसिल है, ये चैप्टर ख़त्म हो रहा है। फिर फिफ्थ चैप्टर में ट्राई दिस कैंसिल किया है वन से लेकर सेवन तक पूरा। फिर सिक्सटी सेवन पेज नंबर पे इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट कैंसिल कर दिया है।
फिर 69 पे आइए, आईसीटी के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्शन वो कैंसिल कर दिया है। फिर 70 से लेकर 71 पेज पे, मतलब एग्जाम्पल थ्री जो है यहाँ से कंटिन्यू हुआ है यहाँ तक, तो ये दोनों कैंसिल हो गया, मतलब एग्जाम्पल थ्री कैंसिल हुआ है जो पेज नंबर 71 तक कंटिन्यू हुआ था, तो ये इतना आपको कैंसिल करना है। तो ये हो रहा है आपका ये वाला लेसन कंप्लीट हो रहा है। इसके बाद 73 पे सिक्स लेसन जो है वो भी थोड़ा सा मिस्टेक था उनके पेज नंबर पे, लेकिन एक्टिविटी बोला तो यही लेसन था, तो ये एक्टिविटी कैंसिल किया और ये एक्टिविटी कैंसिल किया। फिर 75 पे ये टेबल का देखिए आपको सिर्फ इतना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड आउट करना है, एयर, आइस, वाटर, अल्कोहल और केरोसिन का। बाकी ये जो है इनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको बाय हार्ट नहीं करना है या याद नहीं करना है, तो ये चीज़ यहाँ पे आपको समझना है, इतना क्या कैंसिल किया है। फिर 75 के बाद 76 पे ये कैंसिल कर दिया है, ट्विंकलिंग सॉरी ये कैन यू टेल में ये कैंसिल कर दिया है। फिर 77 पेज पे use your brain power cancel किया है। 82 पेज पे ये पूरा मेथड कैंसिल कर दिया है, आ, ये वाला पूरा। फिर 82 के बाद 87 पेज नंबर पे डू you know cancel किया है। 87 के बाद 90 पेज पे टेलीस्कोप के बारे में कैंसिल किया। देखिए टेलीस्कोप के बारे में यहाँ कैंसिल किया है, 91 के बाद वो कंटिन्यू हुआ 91 पे भी यहाँ तक, तो टेलीस्कोप के बारे में भी कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा आपसे, तो ये कैंसिल हो गया है 91 पे। फिर 93 पे अगर आप आते हो, नया लेसन है, तो मेटलोजी में थिंक अबाउट में कैंसिल किया है और प्रॉपर्टीज़ सॉरी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और ऑफ मेटल और नॉन मेटल ये दोनों कैंसिल कर दिया 93 पेज पे। फिर 94 पे डू you know cancel किया है और यहाँ पे आपको समझना है कि ये जो ट्राई दिस, ये जो एक्सपेरिमेंट है इसके अंदर आपको ये तीन एलिमेंट्स को नहीं ट्राई करना है, मतलब कॉपर को नहीं करना है, लेड को नहीं करना है और सोडियम को नहीं करना है, बाकी सब रहेगा, तो ये आपको समझना है। फिर उसके बाद 94 के बाद 95 पे ये कैंसिल किया है रिएक्शन, ये आपको याद रखना है। उसके बाद 96 पे ये कैंसिल कर दिया पूरा। फिर 96 के बाद 98 पे सिर्फ पोटेशियम आयोडाइड आपको एक्सक्लूड करना है, ये केमिकल नहीं रखना है, बाकी सब केमिकल के साथ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये 98 पे था। फिर 98 के बाद 101 पेज नंबर पे सिर्फ ये कैंसिल हुआ है। फिर 102 पेज नंबर पे डू you know cancel हुआ है। फिर 105 पेज नंबर पे ये कैंसिल हो गया है। फिर ये भी कैंसिल है। फिर 108 पेज नंबर पे पूरा कैंसिल हो गया है, ये चैप्टर खत्म हो रहा है, लास्ट चैप्टर आ गया। 110 पेज नहीं, सेकेंड लास्ट है। कैन यू रिकॉल कैंसिल हुआ है। फिर कैन यू टेल कैंसिल हुआ है पेज नंबर 110 पे। फिर 112 पेज नंबर पे डू you know cancel हो गया है और 116 पेज नंबर पे डू you know cancel हो गया।
फिर 127 पेज नंबर पे वापस से डू you know cancel हुआ है और 128 पे ये पूरा कैंसिल हो गया है। और उसके बाद 131 पे मैक्रो मॉलिक्यूल एंड पॉलीमर्स ये पूरा कैंसिल कर दिया है, तो याद रखना आपको। फिर 132 पेज पे देखिए पूरा पेज कैंसिल है, 131 से शुरू हो रहा है, 132 पूरा कैंसिल है, 133 पूरा कैंसिल है। तो इसके बेस पे जो भी सम्स होंगे वो आपको नहीं करना है, ये आपको याद रखना है स्टूडेंट्स। और धीरे धीरे कुछ महीनों में और भी क्लियर हो जाएगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस भी नहीं पढ़ना है। तो जो जो पैराग्राफ में कैंसिल कर दिया उससे बेस्ड जो भी क्वेश्चन रहेंगे वो भी नहीं आएंगे बोर्ड एग्जाम में। तो ये हो गया पेज नंबर 133 पे। अब चलिए लास्ट लेसन पे, स्पेस मिशन पे, यहाँ पे ये पूरा लास्ट का तीनों सेक्शन कैंसिल है, do you know, can you recall और can you tell, page number 135 पे। फिर 136 पे यहाँ पे आपको यूज़ ऑफ आईसीटी कैंसिल किया है। फिर 139 पे ये दोनों एग्जांपल कैंसिल कर दिया है, डू you know cancel कर दिया, मतलब ये रखा है तो हो सकता है ये डायग्राम आ सकता है एग्जाम में, तो ये पूरा कैंसिल किया दोनों एग्जाम्पल और do you know, page number 139 पे। फिर 141 पे डू you know cancel किया है यहाँ पे। फिर 142 पे साइंटिस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन जो था ये कैंसिल कर दिया तीनों साइंटिस्ट का। और लास्ट फिर है अब दैट्स ऑल लास्ट है ये इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट, ये कैंसिल किया है। अब धीरे धीरे देखिए इतना तो आप कैंसिल कर लीजिए, इसके बाद जो भी जैसे भी नया चीज़ अब धीरे धीरे इस पर वर्कआउट होएगा कि क्या मिस्टेक्स हुआ है क्या नहीं हुआ है, तो उसके ऊपर और भी कुछ महीनों में आ जाएगा रिजल्ट आपके सामने, तो क्लियर हो जाओगे आप एग्जाम के पहले। इसका एक PDF भी, ये पूरी स्क्रीन का, ये पूरी वीडियो का एक PDF मैं अपने वेबसाइट पे अपलोड करने वाला हूँ एक दो दिन में या आज ही में इवनिंग में, तो आप चेक कर लेना। तो चलिए और भी जो साइंस टू का है और अदर सब्जेक्ट के जो हैं जैसे जैसे कंप्लीट होगा मैं आपको अपलोड कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.